दोस्तो वीडियो के नीचे देख रही लाल बटन को दबा के सब्स्क्राइब केजिए हमारी चनल को और साथ में दोस्तो घंटी वाली बटन को भी दबा दीजिए ताकि आप देख पाए हमारी नई वीडियो को सबसे पहले हेलो नमस्कार दोस्तो मेरे नहीं रावल और आप देख रहे हैं मौप्रिक्स दोस्तो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वालों कुछ ऐसी सिक्रेट सेटिंग्स के वारे में जो कि आपको अपने मोबैल में जरूर करके रखने चाहिए हम उन सारी सेटिंग्स को देखते तो दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दो कि इस वीडियो में मैं यूज कर रहा हूं मोटो जी फाइप प्लस जो कि Android नोगट पर चल रहा है हो सकता है कि आप आप दूसरा कोई मोबाइल फोन यूज कर रहे हो जिसमें आपको सेटिंग्स कुछ उप पॉप एट सामने आ जाता है अपने कई बार नोटिस किया होगा अगर आप क्रोम ब्रॉजर यूज करते तो आप इस चीज को रोक सकते हैं बंद कर सकते हैं अप पर चले जीए थी डॉट्स पे चले जाए फिर आपको सेटिंग्स पर जाना होगा सेटिंग्स में जाने बा दोस्तों हाइड सेंसेटिफ नोटिफिकेशन कंटेंट काई वार ऐसा होता है कि आपका मोबाइल रहता है और कोई बिनन छाटा अब हो जाता है और इस जो भी मैसेज रहता है वह दिखने मतलब हर कोई उसको पढ़ सकता है बड दोस्तों आप चाहें तो obvious और युण आपको सेडिंग नापस करने में इसके बाद जब भी आपका मोबाइल लॉक रहेगा और कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो उधर लिखा रहेगा content hide hidden content ऐसा करके लिख के आएगा मतलब क्या notification आया है कोई भी मैसे सो नहीं होगा मतलब किसी को मालुम नहीं पड़ेगा जब तक कि आप अपने मोबाइल को unlock आप नहीं करते हैं तो यह मुझे काफी अच्छा और बहत्रीन सेटिंग लगा जो कि आप यूज कर सकते हैं तरी सेटिंग है दोस्तों ad users दोस्तों कभी ऐसा होता है कि आपको अपना मोबाइल अपने दोस्तों को तो इसके लिए आपको option मिल जाता है आपके मोबाइल में add users का आप सेटिंग में चले जाएए फिर आपको यूजर का option मिल जाएगा फिदर से आप add users कर सकते हैं तो इधर add user connect बाद उसका सामने वाले को जो भी Gmail ID उससे आप वह sign in कर लेगा और उसको इंदम new mobile मिलेगा मतलब ना तो कोई app दिखेगी ना तो कोई कुछ भी चीज मतलब आपका photo वीडियो कुछ भी चीज नहीं दिखेगा पुरी तरीके से नया mobile उसको सामने वाले को मिलेगा और जब आपको वह mobile देगा तो आप फिर से उसका account डिलीर कर दीजे और आपका mobile पहले जैसे हो जाएगा जैसे कि आपकी सारी settings वगरा सारी चीजे आपकी सारी data फिर से वापस आ जाएगे तो यह मुझे बहुत कमाल का feature लगा है तो चली बढ़ते हमारी अगली सेटिंग की और अगली सेटिंग है backup and sync दोस्तों आपको गूगल फोटो में option मिल जाता है कि आप automatically अपने फोटो या फी वीडियो का automatic backup ले सकते हैं आप अपने गूगल फोटो में चले जाएए और उस से आप इसको क्लिक करते हैं आपको अन कर देना है इससे क्या फाइदा होगा कि जब भी आपका वाइफाइ के रेंगे तो आपके मोबाइल जो भी नए अपने फोटो याफी वीडियो सूट के हैं वह अपने उसका backup बन जाएगा आपके एकाउंड में जो भी आप एकाउं मुझे काफी अच्छा फीचर लगा अब इसको जरू ट्राइ किजिए अगली सेटिंग है दोस्तों रिस्ट्राइक मोड दोस्तों आप यूटूब तो देखते ही होंगे और और यूटूब पर ही वीडियो देख रहे हैं यूटूब पर बहुत सारे ऐसी भी वीडियो जो आपको यूटूब पर दिखाई नहीं देंगे तो आपका इन फाल्टू वीडियो उन सारे फाल्टू वीडियो देख रहे हैं मैंका टाइम वेस्ट नहीं होगा तो यह मुझे काफी अच्छा फीचर लगा आप इसको भी ऑन करके रखिए आपका टाइम बचेगा और फाल my device दोस्तों मालो अगर आप कहीं जाते हैं और आपका मुबाइल गिर गया चोरी हो गया या फिर तो आप रिमोटले अपने मुबाइल को ढूंड सकते हैं कि आपको कहां गीर है और अपने मुबाइल से डाटा वगर को डिलीड भी कर सकते हैं या फिर कोई पासवर्ड लोग इसके बाद इसके बाद और इतना से काम करना है दोस्तों अपने मुबाइल करें पहिरे से आप छोड़ी होगा तो आप मोबाइल का कर सकता है और चया जाहिए अगर आपको लगहए में वहाँ होुई तो उस टाइम पर आप अपने मोबाइल में लोकेशन ओन करने कोई जुरूरत नहीं है हमारी लांज्ट की सेटिंग एत्के सेटबी सिम काड़ लॉग दोंस्ते हम अपने मोबाइल मेंgrassलाग लगा हैं इससे कि आपका सिम कोई भी निकाल के यूज ना कर पाए तो आप अपने मोबाइल पर भी एक पासवड़ सेट कर सकते हैं जिससे कि आपका SIM सिर्फ और सिर्फ आभी यूज कर पाइंगे और कोई भी यूज नहीं कर तो इसके लिए आप सेटिंग पर चले जाए सेटिंग में जाने कबाद आपको our defaultовые ही यहाथ सब्सक्राइब कर दीडिया ऑकर अगया कोई बंदन के इसको अपने लागाता है तो अगर वो incorrect password डालता है 3 times से ज्यादा तो आपका sim totally block हो जाएगा बट टेंसल लेने की बात नहीं है आप अपने customer care पे phone करेंगे तो वो एक P.O.K. code देदेगा P.O.K. code आप उसको enter करेंगे तो आपका sim fit से enable हो जाएगा तो यह सारी चीजे आप कर सकते हैं तो दोस्तो यह कुछ settings थी जो कि आपको अपने mobile में जरूर से जरूर करके रखनी चाहिए तो दोस्तो आप नीचे comment box में comment करके बताईए कि आपको कौन सी setting ज्यादा मतलब useful लगी कौन सी setting आपके लिए बहुत ज्यादा useful लगी तो नीचे comment box में comment करेंजिए और कुछ मुझे बताईए तो दोस्तो आशा करतों आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो इसको कीजिए एक बड़ा से like और दोस्तों सेयर कर दीजिए अपने